वंदे दोस्तों, वाक्शी के समृद्ध बात विजन के अंतर्गत मैं वरुण कुमार आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं, वाक्शी जितनी चीज़ें आपका रिकमेंड करती है, हमारी कोशिश रहती है हमारे घरों में भी वही प्रयोग हो, ताकि जो चीज़ें हम रिकमेंड कर रहे हैं उसके अंदर क्या प्लस है क्या माइनस है, ये अपडेट हम लेकर आते रहें। आपको पता है पिछले पाँच साल से, पाँच साल पहले हमने आपको रिकमेंड क्या किया था, भैया ये Toothpaste जो आज हम साबुन है, ये जो Toothpaste इस वक्त बाज़ार के अंदर मिल रहे हैं, जिनको दिन रात हम अपने दांतों के ऊपर रगड़ रहे हैं, ये किसी साबुन से कम नहीं है। खुद इन्हीं की स्टडीज़ पाश्चात्य संस्कृति वाली बताती है, सोडियम लोराइल सल्फेट जहर है, ट्राइक्लोसन जहर है, फ्लोराइड जहर है, इंसेक्टिसाइड है, और यही Toothpaste में डाल के बच्चों को दिए जा रहे हैं। तो पाँच साल पहले हमने आपको ये निवेदन किया, भैया हम जाते हैं पचास साल साठ साल पुराने, जहाँ पर दंत मंजन का इस्तेमाल होता था, दंत मंजन जो है हम अपने दांतों में लगाना शुरू करेंगे। अब भाई ये तो हमने मान लिया कि भाई पचास साठ साल पहले जब दंत मंजन का इस्तेमाल होता था तो दांत अच्छे रहते थे, तो हमारी भी यही कल्पना थी कि दांत अच्छे रहेंगे। लेकिन क्या वाकई में दंत मंजन का इस्तेमाल करके दांत अच्छे रहते हैं कि नहीं रहते हैं, इसके ऊपर भी तो कोई स्टडी होनी चाहिए। इसीलिए पाँच साल से जो हमने आपको रिकमेंड किया वो हमने खुद यूज़ करना शुरू कर दिया। तो ऐसे केस में आज पाँच साल हो चुके हैं जब मैं खुद दंत मंजन का केवल इस्तेमाल करता आ रहा था। पाँच सालों के अंदर एक चीज़ की हल्की कमी रही कि दांत जो थे जो चमकने चाहिए, जैसे अगर आप मेरे दांत देखेंगे तो बहुत ज़्यादा चमकते हुए लश्कारे मारते हुए सफ़ेद दांत नहीं है, जैसे टीवी एक्टर्स और एक्ट्रेसेस के होते हैं, हम नहीं जानते वो कैसे अपने डेंटल केयर करते हैं। लेकिन दांतों के अंदर कैविटी नहीं हुई पाँच साल के अंदर, पाँच साल के अंदर किसी तरह से कोई नुकसान नहीं हुआ। मैं व्यक्तिगत अपनी टेस्टिमनी आपको दे रहा हूँ, Toothpaste मेरा करने का बिल्कुल मन नहीं करता। अगर मैं Toothpaste करता हूँ तो एक अजीब सी स्मेल एक घंटे के बाद में हो सकता है मतलब मुझे महसूस होने लग जाए। कई बार कहीं बाहर गए मेरे को मजबूरी में करना पड़ गया, लेकिन दंत मंजन से जब मैं अपने दांत साफ़ करता हूँ तो पूरा दिन वो फ्रेशनेस रहती है, जिसमें मुझे रात को भी दोबारा दांतों को साफ़ करने की ज़रूरत नहीं रहती। ये औषधियों की ताकत है जो दंत मंजन के अंदर रहती है। इसीलिए पाँच साल से मैंने हर व्यक्ति को रिकमेंड किया कि मैं खुद भी दंत मंजन कर रहा हूँ और आपको भी करना चाहिए। लेकिन तीन महीने पहले कुछ ऐसा हुआ जिसके अंदर मेरा जो माइंडसेट था वो हल्का सा चेंज हुआ। आज मैं इस समय पर दंत मंजन का इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ। उसका रीज़न समझिएगा क्या। डॉक्टर्स का ये कहना था, जब पाँच साल पहले मैंने दंत मंजन जब शुरू किया था तो मैंने डॉक्टर से भी पूछा था कि भाई आपकी इसके ऊपर क्या राय है कि मुझे दंत मंजन शुरू करना चाहिए कि नहीं। तो उन्होंने ये बोला था हमारे दंत मंजन के अंदर ये लगता है कि दंत मंजन का अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो कहीं आपका इनेमल जो है वो घिस जाएगा। अभी तीन चार महीने पहले मेरे दांतों के अंदर एक हल्की सी प्रॉब्लम मेरे को जो महसूस हुई, थोड़ा सा कमी महसूस हुई, वो ये कि जब मैं पानी पी रहा था तो ठंडा गर्म मुझे महसूस हो रहा था। तो जब मैंने अपने जो मित्र डॉक्टर हैं, जैसा आप जानते हैं काफ़ी हमारे मित्रगण हैं जो डॉक्टर्स ही हैं, जिनसे हम इन सारी चीज़ों की चर्चा करते रहते हैं और वो खुद ये कहते हैं कि हमें नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करना चाहिए। तो उन्होंने ये कहा कि सेंसिटिविटी की प्रॉब्लम यूजली तब हमें महसूस होती है जब हमारा इनेमल जो है वो डिसरप्ट होने शुरू हो जाता है। तो मैंने कहा कि भाई इनेमल अगर दंत मंजन से हमारा डिसरप्ट होता तो पाँच साल तक का इंतज़ार करना पड़ता क्या?
पाँच साल के बाद में जाके इनेमल डिस्टर्ब होना ज़रूरी नहीं कि दंत मंजन की वजह से हो, पहली बात तो ये है। चलो फिर भी मान लिया, मैंने कहा कि ठीक है दंत मंजन की वजह से हो भी गया, तो अब मुझे बताइए कि अगर इनेमल जो है मेरा थोड़ा सा ख़राब हुआ तो इसको मैं रिपेयर कैसे कर सकता हूँ प्राकृतिक तरीके से। तो जो मेरे डॉक्टर फ्रेंड्स थे उन्होंने ये बताया कि बेसिकली आप दंत मंजन पाँच साल से इस्तेमाल कर रहे हैं वो एक अच्छी बात है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन दंत मंजन के साथ साथ पहले ज़माने में एक चीज़ और लोग करते थे, वो ये थे कि सरसों के तेल को नमक या हल्दी उसमें मिलाकर उसको दांतों पे लगाते थे। वो इसीलिए लगाते थे जिससे उनके इनेमल जो है दांतों का वो प्रोटेक्टेड रहे। तो पाँच साल से मैंने केवल दंत मंजन तो किया है, दो कमियां जो मुझे लगी जो मैं नहीं कर पाया पाँच साल से वो ये कि दंत मंजन का इस्तेमाल तो किया, लेकिन इस तरीके से सरसों का तेल हल्दी या नमक के साथ में मैंने अपने दांतों पे नहीं लगाया। दूसरी बात यह कि दंत मंजन एक ही तरह का इस्तेमाल किया, जबकि रिकमेंडेशन ये होती है कि दंत मंजन आप करिए लेकिन उसको चेंज करते रहिए, अलग अलग तरीके के दंत मंजन करते रहिए। मैं यूजुअली ये वाला दंत मंजन मुझे बहुत बेहतरीन लगता था, मैंने पाँच साल में चार साल तक केवल यही दंत मंजन इस्तेमाल किया है। तो ये चीज़ रही। अब इन दोनों कमियों के लिए अब मेरे पास में ये चैलेंज था कि अब मैंने प्राकृतिक तरीके से पाँच साल अपने दांतों की हेल्थ रखी, डॉक्टर को दिखाया, देखने में नहीं पता चलता कि इनेमल आपका एब्रप्ट हो गया। डॉक्टर के अनुसार आपके दांत बहुत अच्छे थे मेरे, उन्होंने कहा कि भैया आपके दांत बहुत अच्छे हैं, आप चिंता मत करो, आपकी नॉर्मल क्लीनिंग करनी है। उन्होंने नॉर्मल क्लीनिंग दांतों की कर दी और मैं वापस आ गया। अब मुद्दा ये कि जो ये सेंसिटिविटी महसूस हो रही है इसका प्राकृतिक इलाज कैसे किया जाए। आपको ये जान के मैं अब आपको बताना चाहता हूँ कि खुशी मुझे इस बात की है कि प्राकृतिक तरीके से अब अब जो मैंने आपको बता रहा हूँ तो दांतों में अगर किसी को ठंडा गर्म लगने की समस्या कभी भी शुरू हो जाए तो ये अब मेरी टेस्टिमनी है जो आप किसी को रिकमेंड कर सकते हैं। एक तो ये चीज़ है, मैंने इस्तेमाल किया इस चीज़ का, लेकिन जैसा मैंने बताया सरसों के तेल के अंदर, जैसा राजीव दीक्षित जी ने अपने व्याख्यान में बताया हुआ है, सरसों के तेल के अंदर थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा नमक अगर आप मिलाकर अपने दांतों के ऊपर रगड़ते हो तो प्राकृतिक रूप से आपका इनेमल जो है वो प्रोटेक्टेड रहता है। अब क्योंकि सरसों के तेल के अंदर हल्दी और नमक रोज़ सुबह मिलाने में मुझे थोड़ा सा आलस आता था, इसलिए मैंने ये एक प्रोडक्ट मेरे पास आता था। ये क्या चीज़ थी आपने पहले की वीडियो में भी देखी होगी, तो ये मेरे स्टोर में पड़ा हुआ था, मैंने इसका सेवन यूज़ किया। चार महीने तीन महीने मैंने लगातार इस्तेमाल किया और अब मेरे दांतों की सेंसिटिविटी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, यानी दांत फिर से पूरे स्वस्थ हो चुके हैं। अब मैं दंत मंजन का इस्तेमाल नहीं कर रहा, मैं हर रोज़ सुबह केवल इसी का इस्तेमाल कर रहा हूँ और इसने तीन महीने में प्राकृतिक रूप से मेरे दांतों के एक तरह से इनेमल की प्रोटेक्शन करना अलग बात है, दोबारा से इनेमल को रिपेयर करने में मदद किया है। तो बेसिकली इसके ऊपर जो मैंने लॉजिक लगाया था वो क्या लगाया था वो बता रहा हूँ। ये बेसिकली एक प्रोडक्ट है जो बनाया गया है कॉमन सेंस के साथ में। इसमें सत्रह से ज़्यादा पेड़ों के छाल, पेड़ों के तेल हैं, जैसे लौंग का तेल हो गया आपका, है ना, बबूल का तेल हो गया आपका, जितने भी तेल होते हैं जो हमारे दांतों के लिए अच्छे होते हैं, इन्होंने वो सारी औषधियाँ इसके अंदर मिक्स कर दी।
ये 100 परसेंट वेजिटेरियन प्रोडक्ट नहीं था, ये मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया हुआ है, जो मैं नीचे लिंक दे दूंगा उसमें आप देख सकते हैं कि बेसिकली ये चीज़ क्या है। लेकिन मुझे इससे कोई बहुत ज़्यादा आपत्ति नहीं थी, तो मैंने ये जो था अपना हर रोज़ सुबह जो है मैंने इसको अच्छे से, क्योंकि सत्रह से ज़्यादा पेड़ों की छालों का तेल एक साथ आपके दांतों के ऊपर लगे तो दांत प्रोटेक्टेड भी रह रहे हैं, सफाई भी अच्छे से हो रही है, और इनेमल जो मेरा कहीं टूटा हुआ था वो मेरा रिपेयर होके भी वापस आ गया तीन महीने में। इसीलिए मैं आज की वीडियो बता के आपको बता रहा हूँ कि पहले मुझे केवल ये था कि दांतों की सफाई हम कैसे कर सकते हैं। अब ईश्वर की दया से जब मुझे इनेमल की प्रॉब्लम आई, जो कि मैं पक्का नहीं कह सकता कि दंतमंजन के कारण हुई है कि नहीं, वो इसलिए क्योंकि दंतमंजन मैंने अभी आपको बताया भी वीडियो में, दंतमंजन से अगर होती तो पाँच साल का समय नहीं लेता दंतमंजन इनेमल को ख़त्म करने के लिए। भाई कोई चीज़ है जो मैं रगड़ रहा हूँ तो पाँच साल थोड़ी लगेंगे उसका दुष्प्रभाव आने में। फिर भी हो सकता है कि कुछ डॉक्टर्स की ऐसी मान्यता हो, नहीं जी आप दंतमंजन इस्तेमाल करते हो तो पाँच साल बाद सेंसिटिविटी की प्रॉब्लम है। सेंसिटिविटी प्रॉब्लम तो इस वक्त मैक्सिमम लोगों को है, जो Toothpaste करते हैं उनको भी प्रॉब्लम है, तो वो तो दंतमंजन यूज़ नहीं करते। तो मुझे ये तो नहीं पता कि सेंसिटिविटी की समस्या प्राकृतिक रूप से मुझे हुई या दंतमंजन की वजह से हुई, इसका तो प्रमाण नहीं है, लेकिन वो सेंसिटिविटी ख़त्म इसके कारण हुई है, ये टेस्टिमनी ज़रूर बन गई है। तो इससे अपने पास में जो लोग वाक्शी में बिलीव करते हैं उनके पास में एक सॉल्यूशन आ गया कि अगर आपको दंतमंजन करते हो या नहीं करते हो तो उस केस के अंदर अगर सेंसिटिविटी की प्रॉब्लम आपको महसूस हो तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इसके अंदर Toothpaste का मैं इस्तेमाल पाँच साल से नहीं कर रहा था, अब कभी-कभी थोड़ा बहुत कर लेता हूँ। तो बैम्बू का टूथब्रश हमारे पास है, ये मेरे बाथरूम में रखा ज़रूर हुआ है वॉशरूम के अंदर, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये टूथब्रश बेसिकली है जिस टूथब्रश का यूजुअली जो है इस्तेमाल होता है, बायोडिग्रेडेबल है, मैंने पहले वीडियो में भी बताया हुआ है। इसके ब्रिसल्स भी जो हैं वो केवल आपके जो इसके बैम्बू है उसी से इसके जो है ब्रिसल्स भी बने हुए हैं। तो ये चीज़ें हैं। तो आज की वीडियो में आपने समझा दंतमंजन का अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो हफ्ते में एक बार दो बार आप ज़रूर सरसों के तेल को अच्छे से दांतों के ऊपर रगड़िए। अगर आप सरसों के तेल को नहीं रगड़ना चाहते, आप इसमें जो चीज़ मैंने यूज़ करी है उससे मेरे को रिजल्ट मिले है वो करना चाहते हैं तो आप इसका इस्तेमाल करिए। लेकिन हंड्रेड परसेंट वेजिटेरियन नहीं है जो मुझे पता है, मैंने वो बताया, तो उसको आप एक बार देख लीजिएगा। जो जैन लोग हैं, जो भाई लोग हैं, जो बहुत ज़्यादा इन चीज़ों का ध्यान रखते हैं, उनके लिए शायद ये अप्रोप्रिएट ना हो। उसके बाद में ये क्या है, अभी जो नॉर्मल Toothpaste जब भी आप Vakshi पे ऑर्डर करते हैं तो हमने ये रेकमेंड किया हुआ है। ये क्यों रेकमेंड किया हुआ है? मेन हमें तीन केमिकल से आपको मुख्य रूप से बचाना होता है जब हम Toothpaste देते हैं, सोडियम लॉराइल सल्फेट, ट्राइक्लोसन और फ्लोराइड। ये तीनों इसके अंदर है नहीं, और इनकी तरफ से इन्होंने एक ऐसा इंग्रेडिएंट बताया हुआ है जिसमें केमिकल्स की मात्रा बहुत कम है, इसलिए हमने रिकमेंड किया है। ये एक नई चीज़ है जो Vakshi में आई है। ये क्या है? ये वो एडिबल Toothpaste है। अब जैसे मेरी बच्ची एक साल की हुई है, अभी तक तो ज़रूरत ही नहीं पड़ी उसको, हम तो ऐसे ही नहाते नहलाते वक्त जो है अच्छे से उंगली से थोड़ा जीभ वगैरह साफ़ कर देते हैं, अभी तक तो ज़रूरत नहीं पड़ी। लेकिन जब ज़रूरत पड़ेगी, अभी एक डेढ़ साल के अंदर जैसे बच्ची को ज़रूरत पड़ेगी तो जाहिर सी बात है कुछ भी मैं दूंगा तो वो आधे ज़्यादा निकल जाएगी। उस केस में ये एडिबल Toothpaste ही बच्ची के काम आएगा। उस समय पे हमें Toothpaste बच्ची को वो देना होगा जो हंड्रेड परसेंट केमिकल फ्री हो, जिसके साथ गारंटी हो कि बच्चा निकल भी जाए तो उसको नुकसान नहीं कर सकता।
ये महंगा पड़ता है Toothpaste, लेकिन 100% एडिबल है, इसलिए बहुत छोटे बच्चे जो एक डेढ़ साल दो साल के हैं उनके लिए ये Toothpaste रिकमेंड किया जा सकता है। और फिर जब बच्ची बड़ी होगी तो जाहिर सी बात है जो चीज़ हम इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे अब ये भी अब प्रूवन हो चुका है मेरे पास, ये भी हो सकता है, तो इसी के ऊपर जो है आगे करने की कोशिश की जाएगी। तो इस वीडियो के माध्यम से मैंने बताया कि पाँच साल तक लगातार मैंने जो दंतमंजन इस्तेमाल करा उसके बाद में अभी रिपोर्ट कैसी है, क्या मैं ये Toothpaste जो है मैंने अभी तक इस्तेमाल नहीं किया, मैं आपको ज़रूर रिकमेंड कर रहा हूँ, लेकिन मैं ये बता दूँ तीन साल से मैं आपको दे रहा हूँ, Toothpaste मैंने कभी यूज़ नहीं किया क्योंकि मैं इस रिसर्च के अंदर लगा हुआ था। और ये ऑटोमेटिकली जो पाँच साल से हम दंतमंजन इस्तेमाल कर रहे हैं उसके लिए जो अपडेट है वो मैंने आप तक पहुँचाने की कोशिश की है। हमारी आगे भी कोशिश रहेगी कि कोई भी चीज़ है वो अगर हम आपको बताते हैं, हो सकता है आप उसे यूज़ करें ना करें, हमारा प्रयोग, हमारी रिसर्च हमेशा इस बात में चलती रहेगी कि वो चीज़ जो हम आपको रिकमेंड कर रहे हैं वो शरीर के लिए सेफ़ भी है कि नहीं है। तो आप मेरे जीवन से जो है आप उसके ऊपर कोई किसी व्यक्ति के लिए वो टेस्टिंग का वो मतलब कहते हैं कि कोई गिनी पिग थोड़ी है जिसके ऊपर आप टेस्ट कर रहे हैं, तो मैं ज़रूर समाज के लिए गिनी पिग हूँ। जितनी चीज़ें जो अच्छी मेरी कॉमन सेंस बताती है मेरे जीवन के लिए हो सकती है उनको मैं खुद इस्तेमाल कर रहा हूँ और एक एक चीज़ को मैं परखने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो कहा जा रहा है, जो शब्द है, जो वचन है, वो एग्जैक्टली उसकी एफिकेसी में दिखता भी है कि नहीं दिखता है। तो आप जब भी Vakshi में ऑर्डर करते हैं ना केवल आपको सुरक्षित और सेफ प्रोडक्ट मिलते हैं, बल्कि आपको एक पर्सनल टेस्टिमनी हमारी भी मिलती है कि ये चीज़ हम व्यक्तिगत रूप से इस्तेमाल कर रहे हैं पाँच साल से और इसके साथ ये रिज़ल्ट अपने को मिल रहे हैं। अच्छे या बुरे जैसे रहेंगे वो हम कोशिश करेंगे आपके साथ साझा ज़रूर करें। भारत वंदे मातरम।